Hello एवरीवन, मैं यहाँ पर प्रेस करता हूँ एन स्टार और एक मैं शॉर्टकट प्रेस करता हूँ। देखिए यहाँ पर जितने भी एन से स्टार्ट होने वाले हैं वो filter हो चुके हैं। या फिर मैं यहाँ पर प्रेस करता हूँ स्टार जी और शॉर्टकट की प्रेस करता हूँ, यहाँ पर जितने भी जी से एंडिंग है वो filter हो चुके हैं। उसी प्रकार मैं यहाँ पर प्रेस करता हूँ स्टार टी स्टार और एक शॉर्टकट की प्रेस करता हूँ, इसमें जितने भी कस्टमर में टी अल्फाबेट है वो filter हो चुके हैं। इसी प्रकार से मैं यहाँ पर प्रेस करता हूँ लेस देन टेन थाउजेंड और शॉर्टकट की प्रेस करता हूँ। देखिए यहाँ पर जो जो लेस देन टेन थाउजेंड है वो filter हो चुके हैं। या फिर मैं यहाँ पर मोर देन टेन थाउजेंड करता हूँ और एक शॉर्टकट की प्रेस करता हूँ। देखिए यहाँ पर जो मोर देन टेन थाउजेंड है वो filter हो चुकी है। तो आज हम ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स को देखेंगे जिनका यूज करके excel में जो आप filter में काम करते हैं उसके स्पीड को डबल कर सकते हैं और आपके Productivity को डबल कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि वाइल्ड कार्ड के साथ filter को कैसे यूज किया जाता है, उसके बाद Search box में वाइल्ड कार्ड को कैसे यूज किया जाता है, उसके बाद Conditional Filter जो कि सिलेक्टेड सेल्स value को लगाया जाता है, उसके बाद filter by selected sales value, उसके बाद हम क्विकली filter को अप्लाई कैसे कर सकते हैं, उसके बाद क्विकली filter को ओपन कैसे कर सकते हैं और उसके बाद filter को क्विकली क्लियर कैसे कर सकते हैं, और लास्ट में हम देखेंगे कि filter को क्विकली रिमूव कैसे कर सकते हैं। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। मैं आपको एक प्रॉमिस करता हूँ कि इन टिप्स एंड ट्रिक्स को सीख के आप जो filter में काम करते हैं उसके स्पीड को डबल कर सकते हैं और आपकी जो Productivity है उसको भी आप डबल कर सकते हैं। उसके पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आपने Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं ऐसे ही वीडियो अपलोड करता हूँ जो कि आपकी Productivity को डबल कर सकते हैं। Let's begin. सबसे पहले हम देखेंगे Wildcard Filter। मतलब अगर मैं चाहता हूँ कि जितने भी यहाँ पर एन से स्टार्ट होते हैं कस्टमर उनको मैं सिर्फ filter करना चाहता हूँ, तो मैं एन प्रेस करूंगा और स्टार प्रेस करूंगा। स्टार एक वाइल्ड कार्ड है, ठीक है। और यहाँ पर मैंने एक क्विक एक्सेस टूल बार में ऑटो filter का आइकॉन यहाँ पर सेट किया है। इसको आप कैसे सेट कर सकते हैं, आप कहीं भी क्लिक कीजिए, राइट क्लिक कीजिए और यहाँ पे customise quick access tool bar इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर मैंने ऑटो filter का आइकॉन दिख रहा है, मैं इसको रिमूव करता हूँ सबसे पहले और यहाँ पर कमांड में जाके मैं ऑल कमांड सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पर जैसे आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर ऑटो filter होगा। देखिए ऑटो filter, इसको मैं ऐड करूंगा और ओके करूंगा, हमारा ऑटो filter का आइकॉन यहाँ पर आ जाएगा। जैसे मैं एन स्टार प्रेस करता हूँ और ऑटो filter पे क्लिक करता हूँ, देखिए जितने भी एन से स्टार्टिंग होते हैं वो यहाँ पर filter हो चुके हैं। इसके लिए एक शॉर्टकट भी है, आप प्रेस कीजिए अल्ट, फिर यहाँ पर आपको दिखाई देगा जो आपका शॉर्टकट है, मेरा फाइव है। मतलब मैं अगर यहाँ पर अल्ट फाइव प्रेस करता हूँ तो मेरे जितने भी एन से है वो यहाँ पर filter हो चुके हैं।
अभी मान लीजिए मैं चाहता हूँ जितने भी जी लास्ट में है वो सिलेक्ट करना चाहता हूँ, तो मैं स्टार प्रेस करता हूँ और जी प्रेस करता हूँ और यहाँ पर मैं अल्ट फाइव प्रेस करता हूँ। देखिए जितने भी जी लास्ट में है वो यहाँ पर filter हो चुके हैं। या फिर मैं चाहता हूँ कि जिनमें भी टी अल्फाबेट है उनको मैं filter करना चाहता हूँ, तो मैं स्टार प्रेस करता हूँ, टी प्रेस करता हूँ और स्टार प्रेस करता हूँ और यहाँ पर मैं अल्ट फाइव प्रेस करता हूँ। देखिए जिनमें भी टी है वो यहाँ पर filter हो चुके हैं। या फिर मान लीजिए मैं यहाँ पर सुपर फास्ट जिनमें है उनको सिलेक्ट करना चाहता हूँ और स्टार, और यहाँ पर मैं अल्ट फाइव प्रेस करता हूँ। देखिए जिनमें भी सुपर फास्ट नेम है वो यहाँ पर filter हो चुके हैं। इसी तरह से वाइल्ड कार्ड का इस्तेमाल करके आप स्टार्टिंग किससे करना चाहते हैं तो एन स्टार प्रेस कीजिए, या फिर आप किसी भी अल्फाबेट से स्टार्टिंग चाहते हो तो वो प्रेस कीजिए, या फिर एंडिंग चाहते हैं तो आप स्टार प्रेस करके एंडिंग में जो भी चाहिए उसको लिखिए, या फिर बीच का कोई भी कंटेंट आप चाहते हैं, मतलब बीच में कोई अल्फाबेट या नेम चाहते हैं तो स्टार में और अल्फाबेट या नेम प्रेस कीजिए, स्टार इंटर, और यहाँ पे क्विक एक्सेस टूल बार के लिए आप यहाँ पे क्लिक कीजिए, या फिर आपका जो शॉर्टकट है मेरा अल्ट फाइव है उसको प्रेस कीजिए, फिर आपका filter क्विकली लग जाएगा।
अभी हम देखते हैं कि वाइल्ड कार्ड को Search box में कैसे इस्तेमाल किया जाता है। मैं इस filter को ओपन करता हूँ और यहाँ पर अगर मैं चाहता हूँ कि एन से जितने भी स्टार्ट होते हैं उनको मैं filter करना चाहता हूँ, तो मैं प्रेस करता हूँ एन और वाइल्ड कार्ड के लिए स्टार। देखिए जितने भी एन से स्टार्ट होते हैं वो यहाँ पर filter हो चुके हैं। या फिर अगर मैं चाहता हूँ कि जितने भी जी से एंडिंग है वो मैं सिलेक्ट करना चाहता हूँ, तो मैं स्टार प्रेस करता हूँ और जी, देखिए वो सिलेक्ट हो चुके हैं जिनके लास्ट में जी अल्फाबेट है। या फिर पहले की तरह हम देखते हैं कि स्टार स्टार टी स्टार, यहाँ पर देखिए जिनमें भी टी अल्फाबेट है वो सिर्फ सिलेक्ट हो चुके हैं। या फिर हम देखते हैं सुपर फास्ट स्टार, देखिए जिनमें भी सुपर फास्ट है वो यहाँ पर filter हो चुके हैं। इसी प्रकार से वाइल्ड कार्ड का इस्तेमाल करके आप जो filter में काम करते हैं उसके स्पीड को आप डबल कर सकते हैं। और ये जो ऑटो filter ऑप्शन है उसको आप जरूर यहाँ पर लाइए क्योंकि ये बहुत ही काम का आइकॉन है।
अभी हम देखते हैं कि conditional filter by selected sales value, मतलब मान लीजिए मैं यहाँ पर जितने भी मोर देन टेन थाउजेंड है उनको filter करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पर सिंपल लिखूंगा मोर देन टेन थाउजेंड और यहाँ पर मैं जो हमारा शॉर्टकट है अल्ट फाइव उसको प्रेस करूंगा। देखिए यहाँ पर जितने भी मोर देन टेन थाउजेंड है वो सिर्फ filter हो चुके हैं। या फिर अगर मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर मैं लेस देन टेन थाउजेंड करना चाहता हूँ तो लेस देन टेन थाउजेंड और यहाँ पर मैं प्रेस करता हूँ अल्ट फाइव। देखिए यहाँ पर जितने भी लेस देन टेन थाउजेंड है वो filter हो चुके हैं।
या फिर अगर मैं चाहता हूँ, मान लीजिए यहाँ पर मैं 2160 ये नंबर जिनमें भी है उनको filter करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पर इसको टाइप करूंगा और प्रेस करूंगा अल्ट फाइव। देखिए इसमें एक में ये 2160 है, इसलिए ये filter हो चुका है। इसी प्रकार से आप मोर देन, लेस देन या फिर आप कोई सिलेक्टिव अमाउंट चाहते हैं उसको यहाँ पर लिख लीजिए और आप डायरेक्ट यहाँ पर भी क्लिक करके कर सकते हैं, या फिर आप शॉर्टकट प्रेस कीजिए अल्ट फाइव। आपके लिए शॉर्टकट अलग हो सकती है, आप जब अल्ट प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आपको आपकी शॉर्टकट दिखाई देगी। अभी हम देखते हैं filter by selected sales value. मतलब मान लीजिए इसमें से किसी भी एक नेम को, कस्टमर नेम को मैं filter करना चाहता हूँ, तो मैं सिंपल इस पर क्लिक करूंगा और यहाँ पे राइट क्लिक करूंगा और filter और filter by selected sales value. देखिए यहाँ पर सिर्फ नीता के जो कस्टमर के बिल है वो यहाँ पर filter हो चुके हैं। या फिर आप सिंपल यहाँ पर क्लिक कीजिए और क्विक एक्सेस टूल बार पे यहाँ पर ऑटो filter पे क्लिक कीजिए, या फिर आप आपकी जो शॉर्टकट है अल्ट फाइव उसको प्रेस कीजिए। तो इस तरह से आप किसी भी कस्टमर पे क्लिक कीजिए और प्रेस कीजिए आपकी शॉर्टकट अल्ट फाइव। और मान लीजिए यहाँ पर किसी अमाउंट को आप filter करना चाहते हैं तो सिंपल उसी अमाउंट पे क्लिक कीजिए और प्रेस कीजिए अल्ट फाइव। आपके लिए शॉर्टकट अलग हो सकती है, आप देख लीजिए। यहाँ पर मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और प्रेस करता हूँ अल्ट फाइव। मतलब आप किसी भी एक value को सिलेक्ट करके, मान लीजिए GST नंबर भी है तो भी GST नंबर को सिलेक्ट कीजिए और प्रेस कीजिए अल्ट फाइव। इसी प्रकार से जो भी value को या फिर GST नंबर को या फिर अमाउंट को आप filter करना चाहते हैं उस पर क्लिक कीजिए और क्विक एक्सेस टूल बार में यहाँ पर ऑटो filter पे क्लिक कीजिए, या फिर आप आपकी शॉर्टकट प्रेस करके उस सिलेक्टिव अमाउंट को या फिर सिलेक्टिव value को filter कर सकते हैं। अभी हम देखते हैं कि क्विकली filter को अप्लाई कैसे करते हैं और filter को अप्लाई करते वक्त आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो बहुत सारे लोग इस तरह से filter अप्लाई करते हैं, यहाँ कहीं पे भी क्लिक करते हैं और कंट्रोल शिफ्ट एल प्रेस करते हैं। लेकिन इस तरह से filter लगाने में एक प्रॉब्लम रहता है कि मान लीजिए यहाँ पर कोई गैप है और आप इस तरह से filter लगाते हैं कंट्रोल शिफ्ट एल, तो यहाँ पर जो गैप के नीचे है उसको filter value नहीं पकड़ेगा। मतलब मैं यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ओपन करता हूँ, यहाँ पर इतने बिल दिखा रहा है, मतलब यहाँ पर सीताराम, समर हॉलीडे, इनके बिल शो नहीं हो रहे क्योंकि हमने सिर्फ यहाँ पर कंट्रोल शिफ्ट एल करके filter लगाए हुए हैं, लेकिन यहाँ पर जो गैप है उसके नीचे filter अप्लाई नहीं हुआ है। तो सिंपल ये आप जब भी filter अप्लाई करते हैं तो आप पूरे जो आपका टेबल है उसको सिलेक्ट कीजिए। मैं यहाँ पर यहाँ पर सबसे पहले क्लिक करता हूँ और control shift right arrow, control shift down arrow और पूरे इस टेबल को सिलेक्ट करता हूँ और बाद में कंट्रोल शिफ्ट एल।
देखिए यहाँ पर अगर मैं ओपन करूंगा तो मुझे सारे बिल दिखाई दे रहे हैं। इसी तरह से आप अगर filter को अप्लाई कर रहे हैं तो सबसे पहले पूरे टेबल को सिलेक्ट कीजिए और filter के लिए दो शॉर्टकट है। सबसे पहला alt A T, alt A T और उसके बाद कंट्रोल शिफ्ट एल। और आप चाहे तो यहाँ पर डेटा टेबल में जाके भी filter लगा सकते हैं, लेकिन हमारे पास ये दो जो शॉर्टकट है अल्ट ए टी या फिर कंट्रोल शिफ्ट एल, इनको यूज करके आप तुरंत filter लगा सकते हैं। लेकिन आपको एक बात को ध्यान में रखना है कि आपका टेबल पूरा सिलेक्ट कर लीजिए, क्योंकि कहीं पर गैप होगा तो भी filter में कोई तकलीफ नहीं आएगी। अभी हम देखते हैं कि क्विकली filter को ओपन कैसे करना है और उसमें फास्ट में वर्क कैसे करना है। मतलब मान लीजिए आप यहाँ पर filter को ओपन करना चाहते हैं तो वहां पर आप क्लिक कीजिए और प्रेस कीजिए अल्ट डाउन एरो, आपका filter ओपन हो जाएगा। या फिर आप कहीं यहाँ पर बीच में है तो सबसे पहले प्रेस कीजिए कंट्रोल अप एरो, आप यहाँ पर आ जाएंगे, बाद में प्रेस कीजिए अल्ट डाउन एरो। इस तरह से हम filter को ओपन कर सकते हैं। और मान लीजिए आपको यहाँ पर डायरेक्ट जंप करना है तो आप प्रेस कीजिए ई। जैसे आप ई प्रेस करेंगे आप यहाँ पर डायरेक्ट जंप करेंगे। उसके बाद टैब प्रेस करके आप यहाँ पर अप एरो और डाउन एरो इसका इस्तेमाल करके और स्पेस, स्पेस का इस्तेमाल आप सिलेक्ट करने के लिए भी कर सकते हैं और सिलेक्शन हटाने के लिए भी कर सकते हैं। मतलब डाउन एरो, अप एरो और स्पेस, इससे आप सिलेक्शन कर सकते हैं। और मान लीजिए आप यहाँ पर एंड में जाना चाहते हैं तो प्रेस कीजिए एंड की, और होम में मतलब स्टार्टिंग में जाना चाहते हैं तो प्रेस कीजिए होम की। इस तरह से एंड की और होम की इसका इस्तेमाल करके आप ऊपर नीचे जा सकते हैं। और जब भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा आप प्रेस कीजिए इंटर, मतलब alt down arrow filter open करने के लिए, यहाँ पर जंप करने के लिए ई प्रेस कीजिए और होम, एंड की और होम की इनका इस्तेमाल आप ऊपर नीचे जाने के लिए करेंगे और filter लगाने के बाद आप इंटर प्रेस करेंगे। अभी हम देखते हैं कि filter को क्विकली कैसे क्लियर कर सकते हैं। मतलब यहाँ पर मैं कुछ filter लगाता हूँ और मैं इनको क्लियर करना चाहता हूँ, तो मैं सिंपली अल्ट डाउन एरो करके इसको ओपन करूंगा और यहाँ पर क्लियर पे क्लिक करूंगा, या फिर मैं सिंपली प्रेस करूंगा सी। जैसे मैं सी प्रेस करूंगा ये filter क्लियर हो जाएगा। मतलब सबसे पहले आप, मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ, आप अल्ट डाउन एरो करके इसको ओपन कीजिए और प्रेस कीजिए सी, आपका filter क्लियर हो जाएगा। या फिर आपने दो तीन जगह पर filter लगाया हुआ है, यहाँ पर मैं filter लगाता हूँ और यहाँ पर भी filter लगाता हूँ और मैं दोनों filter को एक साथ क्लियर करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पर डेटा पे जाऊंगा और क्लियर पे, या फिर मैं अल्ट ए सी क्लियर, जैसे आप अल्ट ए सी प्रेस करेंगे आपके सारे filter क्लियर हो जाएंगे। मतलब अगर आप एक ही filter को क्लियर करना चाहते हैं तो आप उस filter को ओपन कीजिए और डाउन एरो से और प्रेस कीजिए सी और सारे filter को एक साथ क्लियर करना चाहते हैं तो आप प्रेस कीजिए अल्ट ए सी। अभी हम देखते हैं कि filter को क्विकली रिमूव कैसे करते हैं। filter को लगाने के और filter को रिमूव करने के दोनों प्रोसेस सेम ही है। मतलब जैसे आप अल्ट ए टी से या फिर कंट्रोल शिफ्ट एल से filter लगाते हैं, उसी तरह से आप अल्ट ए टी से filter को रिमूव कर सकते हैं या फिर control shift L control shift L press करके आप filter को रिमूव कर सकते हैं। मतलब filter को अप्लाई करने के और filter को रिमूव करने की प्रोसेस सेम ही है। Thank you everyone. अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो जरूर इसको शेयर कीजिए और Channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि मैं इस पे ऐसे वीडियो अपलोड करता हूँ जो कि आपकी Productivity को डबल कर सकते हैं। Thank you.